हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? कैसा चल रहा है चैप्टर और कैसा चल रहा है बाकी सब कुछ? ठंड बहुत बढ़ गई है। पिछले वीडियो में हम लोग क्या कर रहे थे? हम लोग कपल की बात कर रहे थे। याद है कपल किसे कहते हैं? हमने बात की थी कि कपल कहते हैं when two forces of equal magnitude and opposite direction, मतलब कुछ इस तरीके से एक फोर्स यदि इस डायरेक्शन में लग रही है और दूसरी फोर्स इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रही है, यानी कि कुछ इस तरीके से नीचे की तरफ, है ना। इसको यदि प्लस एफ मानते हैं तो यह माइनस एफ फोर्स होगा। इस तरह की फोर्स को हम लोग क्या बोलते थे? कपल। क्यों बोलते हैं कपल? सिंपल है ना, क्योंकि दोनों फोर्स कैंसिल आउट हो जाती है। <clears throat> नेट फोर्स अगर निकालेंगे तो capital F minus F is equal to zero, तो इसलिए इसको बोलते हैं कपल। दोनों मिलकर के एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देते हैं। फोर्स तो जीरो हो जाती है, लेकिन क्या टॉर्क जीरो होता है इस केस में? टॉर्क टॉर्क कैलकुलेट करने के पहले ही देखो, अगर इसका सेंटर यहां पर है इस ऑब्जेक्ट का या रॉड का, तो यह फोर्स जो है इसको इस डायरेक्शन में रोटेट करने की कोशिश करेगी, एंड यह फोर्स जो है यह किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में रोटेट करने की कोशिश करेगी, करेगा। तो दोनों सेम डायरेक्शन में आएगा, टॉर्क डबल हो जाएगा। Torque due to F and torque due to minus F, दोनों का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों सेम आएगा, टॉर्क कैंसिल नहीं होगा, torque is not equal to zero. जब इस तरह का एक पेयर ऑफ फोर्स हो जिसका net force is equal to zero but torque is not equal to zero, उसको हम लोग बोलते हैं कपल। यही देखा था पिछले वीडियो में। अब इसके ऊपर एक एग्जाम्पल है, इसको बनाते हैं हम लोग। एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक का एग्जाम्पल है, 7.7 एग्जाम्पल है। So that the moment of a couple does not depend on the point about which you take the moments. Oh. यही एक कपल हमने बना ही रखा है, कपल हमने बना ही रखा है। अब हमें मोमेंट निकालना है। मोमेंट कैसे निकालते हैं? R cross F.
यही करते हैं ना, याद है फॉर्मूला आर क्रॉस एफ। तब आर क्रॉस एफ इसी का निकाल करके देखते हैं। पूछा गया है, क्या जा रहा है, couple does not depend on the point about which you take the moments. तो किसी एक पॉइंट के अबाउट चेक करना होगा। चलो एक ओरिजिन मान लेते हैं हम लोग, मान लो यह ओरिजिन है हमारा ओ, ठीक है। ओरिजिन से ज्वाइन कर देते हैं दोनों पॉइंट्स को, इसको भी ज्वाइन कर दिया, इसको भी ज्वाइन कर दिया। अब सबका नाम तो रखना ही होगा। मान लो इस पॉइंट का नाम ए है, ए, यह बी और यह तो ओरिजिन है ही। पोजीशन वेक्टर R1 vector यह है, पोजीशन वेक्टर R2 यह है, ठीक है। डायरेक्शन R1 का क्या होगा, इस डायरेक्शन में होगा, और R2 का इस डायरेक्शन में। तो R1 cross F, R1 cross F, देखो नेट मोमेंट अब निकालने की कोशिश करते हैं। Moment total is equal to R1 vector cross F force. इसका डायरेक्शन क्या होगा, R1 की हमने मार्क कर ही रखा है, यह क्लॉकवाइज ले जाने की कोशिश करेगा करेगा। और R2 का जो मोमेंट निकालेंगे वो क्या होगा, R2 vector cross F। Direction देखो अब दोनों का सेम आ रहा है, यह भी क्लॉकवाइज आया था, यह भी क्लॉकवाइज आया था और यह भी क्लॉकवाइज आ रहा है। राइट हैंड रूल से भी निकाल सकते हैं, आर क्रॉस एफ, आर के डायरेक्शन फिंगर्स को एक्सटेंड करना है, फिर एफ के डायरेक्शन में टर्न करना है। दिख रहा है फिंगर मेरा, आर के डायरेक्शन में फिंगर हो, मेरा इमेज ले रहा है कैमरा में, फिंगर्स से नहीं समझ में आएगा। मेरा राइट हैंड को कैमरा लेफ्ट बना दे रहा है इसलिए समझ में नहीं आएगा इससे, कोई बात नहीं। <clears throat> आर के डायरेक्शन में राइट हैंड की फिंगर्स को एक्सटेंड करना है, फिर एफ को इस डायरेक्शन में जाना है, है ना, फिर एफ की तरफ टर्न करना है फिंगर्स को, इनटू द प्लेन आएगा। सिमिलरली इसका भी वही आएगा, इनटू द प्लेन. तो दोनों मोमेंट्स हमारे एड अप हो जाएंगे, प्लस दोनों का साइन सेम आएगा। तो यहां से एफ को अगर कॉमन निकाल दें, सो यहाँ F की मैग्नीट्यूड माइनस एफ लेना होगा ना हमें, यह माइनस एफ आ जाएगा। अब इसमें से F को यदि कॉमन निकाल दे तो क्या बचता है हमारे पास, R one vector minus R two vector cross F vector. हो रहा है, कोई स्पेशल चीज तो नहीं कर रहा हूं मैं। तो हमें क्या मिल गया, R one minus R two cross F. अब R one minus R two क्या है इस पिक्चर में देखो, वेक्टर सब लोग काफी कुछ सीख चुके हैं। यह आर वन वेक्टर है, यह are to vector है। R one minus R two vector क्या होगा, R one minus R two क्या होगा, ए बी के बराबर होगा, A B vector cross F vector. अब बताओ इसमें ओरिजिन कहीं भी आया क्या? हमारा जो आंसर आया इसमें तो सिर्फ ए बी आया, सिर्फ ए बी आया ना इसमें, सिर्फ और सिर्फ ए बी आ रहा है हमारे पास, इसमें एफ तो कहीं आ ही नहीं रहा, सॉरी ओरिजिन तो कहीं आ ही नहीं रहा, ओरिजिन तो कहीं आ ही नहीं रहा है। और वैसे भी देखो ये ए बी वेक्टर जो है किसी पॉइंट के ऊपर डिपेंड कर रहा है क्या? हमने जिस भी, हमने मोमेंट निकाला था ओरिजिन के अबाउट, और ओरिजिन आंसर से मिसिंग है, मतलब moment is independent of the origin. A B तो फिक्स्ड ही होगा ना, ओरिजिन चाहे यहाँ होता, ओरिजिन चाहे यहाँ होता या यहाँ होता या यहाँ होता या यहाँ होता, हर हालत में तो हमारे पास यही ए बी क्रॉस एफ आता, कुछ और नहीं आ सकता था। सो, हमारा R one cross F is independent of origin या independent of the point about which the moment is taken. ठीक है, अब आता है प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट्स। इस मोमेंट से हम लोग काफी कुछ कर सकते हैं, काफी इंटरेस्टिंग चीज है यह मोमेंट। जैसे इस पिक्चर को देखो, यह एक लाइट रॉड है, फिर से एक लाइट रॉड है ऑफ नेग्लिजिबल मास, एक light rod of negligible mass, और इसको कहीं पे फिक्स किया गया है इस पॉइंट पे, यहां पर इसको फिक्स कर दिया गया है, यहां पे फिक्स्ड है ओरिजिन पे मान लो, कुछ इस तरीके से इसको फिक्स किया गया है कि दोनों लेंथ्स D1 और D2 जो है दो अलग अलग है, D1 इधर है और D2 अलग है। D1 is not equal to D2, D1 is not equal to D2। अभी तक हम लोग क्या बोल रहे थे, मिड पॉइंट पे बात कर रहे थे, अब मिड पॉइंट पे बात नहीं कर रहे हैं, D1 is not equal to D2। ठीक है, और <clears throat> पॉइंट ए और बी दोनों पे कुछ कुछ फोर्सेस लग रहे हैं। पॉइंट ए और बी दोनों पे कुछ फोर्सेस लग रहे हैं। पॉइंट ए पे फोर्स F1 नीचे की तरफ लग रहा है और पॉइंट बी पे हम लोग फोर्स F2 यह भी नीचे की तरफ लगा रहे हैं। इस तरह का सेटअप हम लोग यूज करते हैं किसी हैवी वेट को लिफ्ट करने के लिए। फलक्रम लोड लिवर, याद आ रहा है पहले पढ़ा था लीवर नाइन टेंथ क्लास में। लीवर किसी चीज को लिफ्ट करने के लिए हम लोग इसको यूज करते हैं। यहाँ पे एक हैवी ऑब्जेक्ट रख देते हैं, यहाँ पे एक हैवी ऑब्जेक्ट ए पर रख देते हैं और बी पे लेस फोर्स लगाने से हमारा काम हो जाता है। लेस फोर्स लगाने से भी हमारा ऑब्जेक्ट उठ जाता था। याद आ रहा है, ऐसा पढ़े थे हम लोग। Load into load arm equal to effort into effort arm, load into load arm is equal to effort into effort arm. कुछ कुछ पढ़ा हुआ याद आ रहा है? नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, फिर से अभी हम लोग वही पढ़ेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास जो हैवी ऑब्जेक्ट है उसको लिफ्ट करना है, पर बी पे हम लोग के पास बहुत ज़्यादा फोर्स लगाने का, उतना हैवी फोर्स लगाने का ऑप्शन नहीं है। कम फोर्स में, मिनिमम फोर्स में ए को कैसे लिफ्ट कर सकते हैं, उसके लिए इस लीवर का यूज किया जाता है। Lever is nothing but a straight rod, उसका मास को नेग्लिजिबल हम लोग मान लेते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग मोमेंट निकालेंगे दोनों फोर्सेस का। फोर्स पॉइंट ए पे अगर हम लोग मोमेंट निकालेंगे, moment at point A is equal to, इसको मान लो फिर से आर वन, इसको मान लो are to है, R one cross F one, ठीक है, R one cross F one. Direction इसका क्या आएगा, राइट हैंड रूल से फिर से निकाल सकते हैं। R cross F out of the plane आएगा, आउट ऑफ the plane हम लोग पॉजिटिव मानते हैं। और moment at point B, moment at point B क्या होगा, R two cross F two, ठीक है। इसका डायरेक्शन क्या आएगा, इन टू द प्लेन. ऐसे पिक्चर डायग्राम में भी देख सकते हो, एक ये एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है, ये दूसरा क्लॉकवाइज आ रहा है, दोनों ऑपोजिट डायरेक्शंस में आएंगे, है ना। तो जो ज्यादा होगा, नेट मोमेंट टोटल अगर निकालना है, मोमेंट टोटल क्या करेंगे, M A minus M B. Direction सब आप लोग कंसिडर कर चुके हैं, एंगल हमारी दोनों के 90 डिग्रीज हैं, तो क्रॉस को इग्नोर कर सकते हैं आप, सीधा सीधा आर वन और एफ की बात कर लेंगे हम लोग।
R one into F one. अब ये वेक्टर खत्म हो चुका है, हमने डायरेक्शंस को कंसिडर कर लिया है, साइन 90 डिग्री 1 होगा उसको भी कंसिडर कर लिया है, डायरेक्शंस की अब जरूरत नहीं है। F two is equal to R one की वैल्यू क्या है हमारे पास, D one into F one minus D two into F two, ठीक है। यदि मान लो बैलेंस्ड है, अभी थोड़ी देर के लिए मान लो यह बैलेंस्ड है, जीरो है, यह दोनों दोनों अगर मिलकर के जीरो है, अभी इक्विलिब्रियम पे यदि अगर है तो F one divide by F two निकालेंगे तो क्या आएगा, F one divide by F two is equal to D two divide by D one, ठीक है। तो हमारा अब देखो एफ वन फिक्स्ड था, जिस वेट को हमें उठाना है, जिस ऑब्जेक्ट को हमें लिफ्ट करना है, जिसको एफ वन मान, मान रहे हैं हम लोग, यह एफ वन हमारे पास फिक्स्ड है, एफ वन फिक्स्ड है, यह हमारा फिक्स्ड है। D two divide by D one, तो एफ टू कैलकुलेट कर लेते हैं हम लोग यहाँ से। अब हमें क्या एफ टू ही निकालना था ना, उसको निकाल लेते हैं। F two is equal to F one into D one divide by D two. देख रहे हो, यहाँ पे लिखता हूं मैं फिर से, F two is equal to F one into D one आया था ना ऊपर, yes, D one divide by D two. यह हमारा एफ फिक्स्ड है, D one by D two जितना छोटा होगा उतना एफ टू छोटा हो जाएगा, है ना। मतलब डी वन जितना छोटा करेंगे हम लोग और डी टू जितना बड़ा करेंगे उतना कम फोर्स लगेगा एफ टू। बात समझ में आ रही है? जैसे मान लो F two is equal to ten मान लेते हैं, टेन न्यूटन्स, टेन न्यूटन्स मान लेते हैं, और हमें एफ वन लगाना है। इस रॉड की लेंथ मान लो वन मीटर है, इस रॉड की लेंथ वन मीटर है, तो उसमें से डी वन को मान लो मैंने टेन सेंटीमीटर रखा, डी टू को नाइन्टी सेंटीमीटर रखा, ठीक है। ओ एफ वन टेन न्यूटन था, sorry, F one is ten newton, तो एफ टू कितना आ जाएगा, ten into ten divide by ninety, कितना हो गया, ten divide by nine newtons, कम हो गया ना। एफ वन टेन न्यूटन्स को लिफ्ट करने के लिए हमें सिर्फ टेन बाई नाइन न्यूटन्स को फोर्स लगाना है, सिर्फ टेन बाई नाइन न्यूटन लगाना होगा। और यदि D one is equal to D two होता, D one is equal to D two होता तो एफ टू कितना आता, ten into D one divide by D one, जो दोनों कैंसिल आउट हो जाता, टेन न्यूटन्स।
ठीक है, जैसे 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 हम लोग इस D2 length की लंबाई को बढ़ाते चले जाएंगे, D1 को छोटा करते चले जाएंगे, हमारा रिक्वायर्ड फोर्स कम होता चला जाएगा, है ना। हैवी मास को, हैवी वेट को कम से कम फोर्स लगा के हम लोग लिफ्ट कर सकते हैं। यही फॉर्मूला था हमारा जो था load into load arm is equal to effort into effort arm. इसको मैं इरेज करता हूँ इन सब चीज को यहाँ पे, जो कि हमें पता था पहले से ही। क्या था ये F1 force जो है इसको लोड बोलते हैं और यह जो लेंथ है इसको लोड आर्म बोलते हैं। और यहाँ F2 जो फोर्स लगा रहे हैं, एफर्ट जो हम लोग लगा रहे हैं एफर्ट, और यह होता है एफर्ट आर्म। और सिंपल सा फॉर्मूला है हमारा, load into load arm is equal to is equal to effort into effort arm. यही है हमारा प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट्स। इस प्रिंसिपल को अप्लाई करके, इस प्रिंसिपल को अप्लाई करके हम लोग बहुत बड़े-बड़े काम, बहुत मुश्किल काम आसानी से कर सकते हैं। कुछ तो आसान हो रहा था, Maths कॉम्प्लिकेट हो रही है, नहीं हो रही है तो ट्राई करो, एक बार देखने की कोशिश करो। मुझे अगर बताओगे कहाँ पे दिक्कत आ रही है मैं आसान कर दूंगा। चलो <clears throat> next topic हमारे पास है Center of Gravity. क्या होता है यह, क्या होता है Center of Gravity? नोटबुक को इस तरह से फिंगर के ऊपर लेके रोटेट किया है कभी? मेरे पास तो ये अटैच्ड है, इसको मैं खोल नहीं सकता हूँ। नोटबुक को इस तरह से फिंगर पे लेके रोटेट करते हो ना, मजा आता है बहुत। कहाँ पे पॉइंट, फिंगर्स कहाँ पे रहनी चाहिए इस पिक्चर में देखो, अगर फिंगर को कहाँ पे होना चाहिए, Center of Gravity के ऊपर होना चाहिए। जगह यदि हम लोग Center of Gravity के ऊपर फोर्स लगा देते हैं, फिंगर यहाँ पे अगर लगा देते हैं, तो सिर्फ यहाँ पे एक फोर्स से पूरी की पूरी नोटबुक बैलेंस हो जाती है। तो इस सिर्फ नोटबुक के ऊपर नहीं, किसी भी चीज के ऊपर ही एप्लीकेबल होता है। तो Center of Gravity किसको बोलते हैं? The point at which a normal reaction can balance the weight.
of the object. जिस पॉइंट पे फोर्स लगाएंगे तो हमारा पूरा का पूरे ऑब्जेक्ट का वेट बैलेंस हो जाएगा। बैलेंस का मतलब यह है कि उसका ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम भी होना चाहिए, नोटबुक अपनी जगह पे स्थिर रहनी चाहिए, ऊपर नीचे भी नहीं होनी चाहिए और गिरनी भी नहीं चाहिए, टपल भी नहीं करनी चाहिए। रोटेशनल इक्विलिब्रियम भी होना चाहिए। ऐसा पॉइंट होता है जहां पे रोटेशनल इक्विलिब्रियम भी हो और ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम भी हो। तो इसको कैसे निकालते हैं, Center of Gravity कैसे निकाल सकते हैं, कैसे निकालते हैं Center of Gravity? सेम हमारा पुराना स्टैंडर्ड प्रोसेस है, कुछ नया हाई फंडा काम नहीं करना है। इंडिविजुअल पॉइंट मासेस जो उस ऑब्जेक्ट में है, इंडिविजुअल पॉइंट मासेस मान लो m1 है, m2 है, m3 है, इस तरह से mn तक है, ठीक है। और हर एक पॉइंट मास का अपना वेट है, m1g plus m2g plus m3g dot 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 mng, यह सब कुछ किसके बराबर होना चाहिए, रिएक्शन are के बराबर होना चाहिए जो यहाँ पे दिया हुआ है, है ना। और रोटेशनल इक्विलिब्रियम के लिए क्या होना चाहिए, इन सारे, इन सारे वेट्स, इंडिविजुअल पार्टिकल के वेट के कारण जो मोमेंट आएगा उसका सम जीरो होना चाहिए, यानी कि m1g cross r1 plus m2g cross r2, इसमें g एक वेक्टर है और r1 vector है, g vector है, r2 vector है, plus mng cross rn, इन सब का सम भी जीरो होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, है ना। क्योंकि रिएक्शन का मोमेंट कितना होगा, रिएक्शन, ये जो रिएक्शन फोर्स है आर क्रॉस, इसका it is passing through the center of gravity itself, R cross zero is equal to zero, moment of reaction is equal to zero, तो यह सारा मोमेंट में मिलकर के जीरो होना चाहिए। बात समझ में आ रही? इन सारे फोर्सेस के कारण जो मोमेंट होगा वो जीरो होना चाहिए। जैसे ये इस पिक्चर में देखो एम टू जी इस तरफ टर्न करने की कोशिश करेगा, एम वन जी इस तरफ टर्न करने की कोशिश करेगा, उसी तरह से अलग सारे पार्टिकल्स एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे। तो अब यह देखो हमारा जो इक्वेशन आया है, समेशन ऑफ, इसी इक्वेशन की बात कर रहे हैं हम लोग, summation of M I G cross R I is equal to zero होना चाहिए, होना चाहिए, ठीक है, यहां तक भी ठीक है। इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं क्या हम लोग?
Summation of R I हमारे पास क्या है, जीरो है। समेशन ऑफ आर आई तो जीरो है ना, सेंटर ऑफ मास मिलेगा हमें। Summation of M I zero होना, आर आई ही जीरो हो सकता है इस प्रोडक्ट में। इस प्रोडक्ट में अगर हम लोग बात करें तो summation of M I into G ये तो जीरो हो नहीं सकता है किसी भी हालत में, तो जीरो दूसरे को ही होना होगा समेशन ऑफ आर आई को। समेशन ऑफ आर आई जब जीरो होगा तो वही पॉइंट हमारा सेंटर ऑफ मास होगा। ओके, Center of Gravity होगा, सॉरी सेंटर ऑफ मास नहीं, अभी हम लोग Center of Gravity की बात कर रहे हैं। तो Center of Gravity कैसे निकाल सकते हैं हम लोग? <clears throat> Center of Gravity कैसे निकाल सकते हैं? हर एक पार्टिकल का पोजीशन वेक्टर ले सकते हैं एंड उन सारे पोजीशन वेक्टर्स को सम करने से जीरो आना चाहिए। जहां पर यह पोजीशन वेक्टर टोटल जीरो आता है उसी पॉइंट को हम लोग Center of Gravity बोलते हैं। ओके, तो इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे? Center of Gravity हम लोग कैलकुलेट कैसे कर सकते हैं? एग्जाम्पल मैं आ, अगले वीडियो में देखूंगा। यहाँ पे देखो एक इस तरह का कोई ऑब्जेक्ट है जिसका हमें Center of Gravity निकालना है। ये एक ऑब्जेक्ट है, थ्री डी ऑब्जेक्ट है, इसका Center of Gravity निकालना है। तो इसको क्या करते हैं हम लोग, पॉइंट ए से हैंग कर देते हैं, एक स्ट्रिंग में बांध करके पॉइंट ए से हैंग कर देते हैं। तो किसी पोजीशन में यह लटका रहेगा, स्थिर होगा, कोई तो इसका इक्विलिब्रियम पोजीशन होगा। तो एस से जो स्ट्रेट लाइन आएगी, एस फोर्स इसमें कहाँ पे, रिएक्शन फोर्स कहाँ पे लग रहा है, इस डायरेक्शन में लग रहा है, रिएक्शन फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है, यानी कि इस लाइन को एक्सटेंड करें तो इस डायरेक्शन में लग रहा है हमारा रिएक्शन फोर्स लग रहा है। तो Center of Gravity कुछ इसी लाइन पे कहीं ना कहीं होगा, इस लाइन पे कहीं ना कहीं होगा। यह लाइन हमें एक मिल गई। फिर हम लोग इसको पॉइंट बी से हैंग कर देंगे, इस पॉइंट बी से हैंग कर देंगे। पॉइंट बी से हैंग करेंगे तो मान लो थोड़ी देर के लिए कि इस, यह इसका इक्विलिब्रियम पोजीशन होता, ठीक है। और फिर पॉइंट सी से भी हैंग कर देंगे तो यह इक्विलिब्रियम पोजीशन आता है। इन तीनों का इंटरसेक्शन पॉइंट जो होगा, इन तीनों का जो इंटरसेक्शन पॉइंट होगा यही तो होगा Center of Gravity, यही होगा ना Center of Gravity. तो इस तरह से हम लोग Center of Gravity निकाल सकते हैं। ओके, इस वीडियो को यहीं स्टॉप करता हूँ, अगले वीडियो में कुछ और देखेंगे हम लोग। ओके।